और चलिए अब बात पहारों की ठंड़के बीच चुनावी गर्मी की इस वक्त हिमाचल के मंडी लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी उमीदवार कंगना रनूत और कॉंग्रेस की विक्रमादेते के भी जुबानी जंग छिड़ी हुई है विक्रमादेते कभी कंगना को प्यराख्शूट उमीदवार बनाते हैं तो कभी उनके खानपान और जुबान पर सवाल उठाते हैं वही कंगना भी उन्हें शेहजादा बताकर तंच कसने से नहीं जुक रही हैं कंगना की माने तो विक्रमादते को आम लोगों की परिशानी का तो पता ही नहीं है और वो लालच में चुनाव नहीं लड़ रहे हैं बलकि अपनों की सेवा उन्हें राजनीती मिलाई है आईए सुनते हैं क्या कह रहे हैं तुनों ने था हालांकि उनका खान पीन उनका व्यप्तिकत मामला है मगर क्योंकि उन्होंने हिंदुतुव का जंडा उठाया हुआ है इसलिए ये बात और घंबीर हो जाती है इसलिए मेरा RSS से जो एक बहुत ही रिस्पेक्टेड और्गनाईजेशन है राश्य समसेवक संग उनसे मेरा ये निवेदन आज भी है आज भी मैं उनसे विनमरता से ये निवेदन कर रहा हूँ कि वो अपनी स्तिती स्पष्ट करे जिस तरीके की भाशा शैली का वो प्रयोग कर रहे है वो हिमाचलियत और हिमाचल की संस्कृती में तो नहीं है ये जरूर है अगर मैं उसको एक शब्द कहूँ जो मुंबई में ज़्यादा इस्तिमाल होता है ये एक टपोरी लैंग्विज है जो भाजपा और खास करके मुंबई के अंदर कुछ इलाकों में जैसे बॉलिवुड में कहा जाता है उस तरीके की शब्दा वली का अगर प्रियोगे यहाँ पर कर रही है तो उनको तो मैं नमश्कार ही कह सकता हूँ जो पहनना है उनने वो पहनने हमको कोई दिक्रत नहीं है मगर समस्या यह है कि ऐसा लग रहा है कि कोई फिल्म की शूटिंग चल रही है जहां जाती है वहां का पहनावा पहन लेती है उनको लग रहा है कि यह कोई कोई जो है इलेक्शन का कैम्पेन नहीं है कि कोई जहां के वहां पर फोटो स्कीजना शुरू कर देंगी ऐसे चुनाब नहीं लड़े जाते हैं और क्या होता है अपने प्रदेश के प्रती अपने मत्र भूमी के प्रती को इसमें कोई प्यार आज मुझे कोई दौलत कोई शोहरत कोई मीडिया की अटेंशन कोई काम की कमी यहां खीच कर लेकर नहीं आई है कोई बाप दादाओं की दी हुई पॉलिटिकल जागीर मुझे यहां कीच कर नहीं लाई है